Monarch Legacy of the Monsters जिस सीरीज का रिव्यू मैंने उसी समय कर दिया था जब ये सीरीज आई थी, लेकिन इसके एक एक एपिसोड रिलीज हो रहे थे तो आई थिंक मैंने दो ही एपिसोड का रिव्यू किया था, लेकिन अब मैंने पूरी सीरीज देख ली है तो मैं इसका रिव्यू दोबारा से करने वाला हूँ। और साथ में अभी सीरीज हिंदी लैंग्वेज में भी आ गई है तो आप बड़े ही आराम से इस सीरीज को देख सकते हैं। बट उससे पहले इसकी बेसिक स्टोरी की बात कर लेते हैं। तो स्टोरी इसकी जो है वो थोड़ी सी आपको कॉम्प्लेक्स लग सकती है क्योंकि ये बाकी मूवीज से जितनी भी godzilla की मूवीज आई हैं उन सबसे कनेक्टेड है, लेकिन उसके जो कैरेक्टर्स हैं वो आपको इसके अंदर कहीं देखने को नहीं मिलेंगे। यहाँ पे अलग कैरेक्टर्स की कहानी आपको देखने को मिलने वाली है। कुल मिला के जितने भी कैरेक्टर्स आपने अभी तक देखे हैं उनकी कहानी देखने को नहीं मिलेगी। थोड़ा सा रेफरेंस मिलता है कॉन्ग the Skull Island movie का, जहाँ पे शुरुआत में जो बंदा होता है उसकी बात कर रहा हूँ, तो बस इसी का हमें रेफरेंस देखने को मिलता है। बाकी उसके बाद जितने कैरेक्टर्स आते हैं सारे के सारे नए कैरेक्टर्स हैं, उनका उन मूवीज से कोई लेना देना नहीं है, लेकिन इस पूरी सीरीज का उन मूवीज से बहुत ज्यादा लेना देना। और ये सीरीज एक ऐसी सीरीज है जो कि आपका जो नजरिया है ना उन मूवीज को देखने का वो पूरी तरीके से बदलने वाली है, क्योंकि इसके अंदर कुछ ऐसी चीजें इंट्रोड्यूस हुई हैं जो कि आप सोच भी नहीं सकते। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं कोई स्पॉइलर नहीं दे रहा हूँ, लेकिन बता देता हूँ कि इस सीरीज के अंदर आपको टाइम ट्रैवल भी देखने को मिलने वाला। वो कैसे वो मैं नहीं बताऊंगा, वो आप सीरीज देखेंगे तब आपको पता लगेगा। लेकिन जिस तरीके से अभी तक हम देखते हैं ना उन सारी मूवीज को, वो पूरी तरीके से इस सीरीज को देखने के बाद बदलने वाला है। सो कहानी शुरू होती है 2015। ये पूरी की पूरी जो सीरीज है 2015 में सेट है, यानी कि 2014 में जो godzilla मूवी आई थी उसके ठीक बाद सेट है। तो इतना आप ध्यान रखिए कि इसके अंदर अभी के नहीं 2015 की कहानी दिखाई जाएगी। उसके साथ में इसके अंदर 1954 की भी कहानी दिखाएगी और ये सीरीज अलग अलग टाइमलाइन में जंप करती रहती है। लेकिन 1954 1950 यहाँ पे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पे कहानी दिखाई जाने वाली मोनार्च नाम की एक कंपनी की, जो कि godzilla के बारे में 1950s 54 से जानती है और उन्होंने ऐसे ऐसे मिशंस किए हैं, ऐसी ऐसी चीजें की हैं जो कि आज से पहले आप कभी सोच भी नहीं सकते थे और आपने उनके बारे में कभी सोचा भी नहीं होगा। ऐसी ऐसी चीजें ये सीरीज आपको बताने वाली है। तो मोनार्च कंपनी के बारे में हमारे हीरोज जानना चाहते हैं जो कि 2015 में है। इनको पता लगाना है कि आखिर मोनार्च है क्या और इनके पिता जो कि गायब हो गए हैं उनका मोनार्च कंपनी से क्या लेना देना है। अब ये लोग कैसे अपने पिता को ढूंढते हैं और मोनार्च कंपनी क्या है वो आपको इस सीरीज के अंदर देखना है। इस सीरीज का खास तौर पर फोकस मोनार्च कंपनी के ऊपर है कि उन्होंने पहले क्या किया था, कैसे कंपनी फॉर्म हुई है और साथ में फ्यूचर में क्या होने वाला है, क्योंकि ये पार्ट वन है, मतलब कि सीजन वन है, इसका सीजन टू भी आएगा और उसके अंदर स्टोरी को आगे बढ़ाया जाएगा, क्योंकि दुनिया के अंदर कुछ बहुत ही ज्यादा बड़ा होने वाला है और हो सकता है फ्यूचर में जो मूवीज आई हैं, मतलब कि जो मूवीज ऑलरेडी आ चुकी हैं उन मूवीज से सीरीज कहीं जाके कनेक्टेड हो, लेकिन अभी के लिए कुछ बहुत बड़ा होने वाला है जिसके बारे में हमारे हीरोज को यानी 2015 के जो लोग हैं उनको कुछ भी नहीं पता। उनको पता लगाना है कि आखिर उनके पिता क्या ढूंढ रहे थे, वो किसके पीछे हैं, वो सारी चीजें आपको इस सीरीज के अंदर देखनी है। सीरीज अगर मैं बताऊं मुझे कैसी लगी, मुझे बहुत ज्यादा अच्छी लगी। ऐसी सीरीज मैंने आज से पहले godzilla की मैं बात कर रहा हूँ, godzilla की मूवी से बिल्कुल हटके सीरीज है। वैसे इसके अंदर आपको godzilla देखने को मिलेगा, लेकिन जो कहानी दिखाएगी ना माइंड ब्लोइंग है। जो जो चीज़ आज तक मैंने godzilla की मूवीज के अंदर देखा तो वहां पे उनका मेन फोकस होता था मॉन्स्टर्स पे, उनकी लड़ाई दंगे पे, इन सारी चीज़ों पे फोकस होता था। लेकिन इस सीरीज के अंदर एक अलग ही चीज़ दिखाई गई है कि आखिर ये मॉन्स्टर्स आए कहाँ से हैं, इनका ओरिजिन क्या है, इन लोगों को पावर्स कैसे मिलती हैं, दुनिया के अंदर क्या कुछ होने वाला है। बहुत सारी चीजें इस सीरीज के अंदर आपको देखने को मिलेंगी। बात करें प्रोडक्शन बजट की, तो प्रोडक्शन बजट इस सीरीज का काफी अच्छा है। जितने भी मॉन्स्टर्स आपको इस सीरीज के अंदर देखने को मिलेंगे, खासतौर पर godzilla, सब लोग बहुत ज्यादा अच्छे देखने में लगते हैं।
godzilla जैसा आपने मूवीज के अंदर देखा वैसा ही एज इट इज यहाँ पर भी देखने को मिलेगा। और साथ में इसके अंदर हमें नए नए टाइटन्स देखने को मिलते हैं। एक टाइटन तो मुझे खास तौर पर बहुत ज़्यादा पसंद आया क्योंकि उसकी सुपर पावर बहुत ज़्यादा अलग है, जो कि बर्फ के पास रहता है, वो आप सीरीज के अंदर देखेंगे तो आपको पता लग जाएगा। तो टाइटन इसके अंदर बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन जितने हैं बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। खास तौर पर इस पूरी सीरीज का फोकस है स्टोरी पे और ह्यूमंस पे कि उस समय क्या हुआ था, हिस्ट्री पे, इन सारी चीज़ों पे फोकस है और वो चीज़ मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। एक्टर की परफॉर्मेंस की बात करें तो जितने एक्टर्स हैं सबने बहुत अच्छा काम किया है और ये सीरीज एक ऐसे क्लिफ हैंगर पे एंड हुई है कि मैं इसकी सीजन टू को देखना चाहता हूँ, जानना चाहता हूँ कि आगे स्टोरी में क्या होगा। तो मेरी तरफ से ये मस्ट वॉच है सभी godzilla फैंस के लिए, जो लोग टाइटन्स की मूवीज देखना पसंद करते हैं उनको ये सीरीज डेफिनेटली बहुत ज़्यादा पसंद आने वाली है। और अब तो कोई वजह ही नहीं है इस सीरीज को ना देखने की, क्योंकि ये सीरीज तो हिंदी लैंग्वेज में भी एप्पल टीवी प्लस पे आ गई है। मैं इस सीरीज को रेट करूंगा नाइन आउट ऑफ टेन और आपसे कहूंगा कि आप डेफिनेटली इस सीरीज को देखें अगर आपको godzilla पसंद है तो। और मैं मिलता हूं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में।